दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अंधेरी और बैंडरा के स्टूडियो तो दोस्तों ये है बाला जी का स्टूडियो जिसमें बहुत बड़े-बड़े एक्टर ना चाने कितने बड़े-बड़े एक्टर यहां पर बन गए हैं ये सब दिगज हैं फिलम इंडिस्ट्री के और दोस्तों अब हम दिगज के दिगज यस राज स्टूडियो को आपके सामने पेश कर रहे हैं इन्होंने ना चाने शारुख खान, अमिताब बचान और ना चाने कितने बड़े-बड़े उंदा कलाकारों को बनाया हैं दोस्तों यस जी वाके ही यस जी थे उनके जैसा डिरेक्टर यह अंदर का दरश्य हम यस राज स्टूडियो का आपको दिखा रहे हैं और यह बाला जी की बिल्डिंग वापिस फिर हम आप लोग को ये दिखा रहे हैं दोस्तों ये काँच की बिल्डिंग राइट साइड में यहाँ ये दोनों आफिस अंधेरी वेस्ट में इस्तित है और बहुत ही famous है दोब्स व ही सट्रगलर यहां पर ज़िछ आता है अपने स्ट्रगल करने के लिए और पहुंच चुके हैं एस्टूडियो मुंबई जो की साकिनाका में इस्तित है अगर आप मेट्रो से जाते हैं तो साकिनाका स्टीशन पर उतरकर वहां से वाकिंग डिस्टेंज SJ Studio पहुंचा जा सकता है और ये साइड में ही GM Studio है यहां यमला पगला दिवाना पार्ट 3 का पूरा शूटिंग किया गया था और यहां पर यह महबते की शूटिंग हुआ करती थी अभी फिलाल यह है महबते तो खत्म हो गया है लेकिन बहुत सारे सीरियलों की शूटिंग यहां पर बाला जी के सीरियल्स की शूटिंग यहां पर चलती रहती है यह SJ Studio है दोस्तों यहां पर Learning Academy भी है यहां पर Editing Direction सारी चीज़े आपको सिखाई जाती है और यह यहां यह पोस्टर्स लगे हुँ है जिन जिन फिल्मों की यहां पर शूटिंग की जा चुकी है यही पर अपने फिल्म का लास्ट सिक्वेज जब बाबी देओल एडमिट रहते हैं तो इसी हॉस्पिटल में ही यहां उपर हॉस्पिटल बनाया हुआ है उसी में शूटिंग की गई थी और दोस्तों अब हम सेकंड लोकेशन बाला जी की पहुँच चुके हैं जिसे की क्लिक के नाम से जाना जाता है यह एस जे स्टूडियो से करीबर एक किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है यहां पर सबसे ज्यादा बाला जी के सीरियलो की शूटिंग होती है और यहीं पर लर्णिंग इंस्टीटूट भी है आप आएं तो बाला जी में यहां पर दाखिला ले सकते हैं आप एक्टिंग डारेक्शन और प्रोडेक्शन सारी चीजें यहां पर आप सीख सकते हैं यहां उनका एक्टिंग स्कूल भी है और यह लाइट हॉल यह जितेंदर जी और एकता कपूर ने बनाया है यह बिल्डिंग जो है जो कि पैसा तो इश्वर ने उनको बहुत दिया है इसलिए उन्होंने इन्वेस्ट भी कर दिया यह बिल्डिंग यह जितेंसाब की ही है और दोस्तों अब हम अब आरे से ही होकर जा रहे हैं दोस्तों यहां आरे यहां से जाने से एक तो ट्रैफिक बहुत कम मिलता है रेड लाइट नहीं है प्लस दूसरा पॉइंट यह है औ और आप बहुत ही जल्दी आरे से निकलते हैं तो सीधा यह गोरे गाउं निकलता है गोरे गाउं और अंधेरी पवई से सीधे यह है और दोस्तों यह हम संकरमान स्टूडियो दिखा रहा है एक दोर ऐसा था यहां पर एट टाइम बाला जी के सीरियल्स की करीबन 30 से 35 शू जब पैसा ज्यादा कमाने लग जाता है तो कुछ अपनी प्रोपर्टी बना लेता है कुछ अपने खुद के स्टूडियो बना लेते हैं अभी भी यहां पर शूटिंग चलती है यह कोर्ट का सिक्वेंस यहां पर शूट किया जाता है यह आप देखते हैं बहुत सारी फिल सिक्वेंस आप जाएं तो घूमने यहां पर आ सकते हैं पर आप कार्ड मेंबर अगर है तो बहुत बहुत होगा वैसे भी यहां इस लोकेशन पर आप ऐसे ही जाकर घूमफिर सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छी अच्छी जगह हमने आज आपको दिखाई जहां जहां पर अंबालाजी tv series की shooting हुआ करती थी दोस्तों तो ये हमारे सब आखों देखी बाते हम आपको बताते हैं कोई सुनी हुई बाते नहीं बता रहे हैं कि आहा किसी से सुना और हम आपको बता रहे हम लोगों ने यहां पर डारेक्शन में shooting की है अज डारेक्टर और दोस्तों अब ह हम आपको लेकर आये हैं बैंडरा महभूब स्टूडियो जहां पर सलमान खान और शारुख खान यहां पर ज्यादा तर यहीं पर शूटिंग करते हैं उनके घर से करीब एक किलोमेटर की दूरी पर है यह महभूब स्टूडियो के अंदर का द्रश्य हम आप लोगों को दिख दोर्डिंग स्टूडियो हुआ करता था रफी साहब भी यहां पर गाने गाया करते थे और उनके कैसिट्स और यह महभूब स्टूडियो जिसमें कि यहां पर बहुत सारी शूटिंग है यहां पर सलमान खान और शारुख खान के घर के करीब होने की वज़े से ये महभूब स्टूडियो में बहुत सारी शूटिंग होती है यहां से सल्मान खान का घर करीबन आधा किलोमेटर की दूरी पर है और शारुक खान का घर यहां से करीबन एक किलोमेटर की दूरी पर इस तितर दोस्तों और सलमान भाई तो यहां से कभी-कभी तो साइकल से ही आ जाते हैं और कभी वाकिंग करते हुए भी आ जाते हैं तो आज हम आपको बताएंगे किन जगाओं पर सलमान खान जो है साइकलिंग करते हैं यहां पर साइकलिंग से आ जाते हैं और उन सड़कों पर आपको लेकर चलेंगे इस रास्ते पर आपको ऊपर नहीं जाना है नीचे की साइड जाना है नीचे की साइड जाएंगे तो यह आप यह बिल्डिंग जो है यह आप देख सकते हैं वास्तू बैंड्रा वास्तू बैंड्रा के नाम से यह बिल्डिंग है इसी में टाई और श्राफ रहते हैं और अपने पिताजी के साथ में यह यहां पर निवास करते हैं दोस्तों बड़ी मेहनत और जद्दो जैद के बाद में इन्होंने बड़ी मेहनत करके यह फ्लैट लिया है यहां पर जेकी श्राफ के बेटे हैं ये जेकी श्राफ ने हीरो फिल्म से अपनी जिन्दगी के शुरुआत की थी काफी बीच में कुछ बुरा समय भी आया था लेकिन अब उनके बेटे आ गए हैं और बहुत ही अच्छी अच्छी फिल्में दे रहे हैं इश्वर उनको काम्याब करे और भी इसी तरह से और दोस्तों ये हम लोग जा रहे हैं बेंडरा बेंड स्टेंड की और से ये सल्मान खान साहब का घर है गैलेक्सी अपार्टमेंट आप ये देख सकते हैं क्योंकि इनका जो घर है टाइगर श्राफ कार सल्मान खान साहब के घर के जस्ट पीछे ही है पीछे ही बिल्डिंग है तो आपको ढूणने में कोई परिशानी नहीं होगी और अब हम जा रहे हैं दोस्तों पाली हिल पाली हिल पे बहुत बड़े बड़े कलाकार यहां पर रहते हैं यहीं पर संजेदत साहब रहते हैं यहीं पर दिलिप कुमार साहब रहते हैं और हम सभी के घरों के दर्शन आपको यहां पर कराएंगे और रनबीर कपुर कपूर खान्दान के चिराग इन्होंने भी बड़ी ही शानदार और जानदार फिल्में दी हैं दोस्तों और बहुत ही अच्छे कलाकार हैं अभी हाल-फिलाल में ये शूटिंग कर रहे हैं और इन्हें फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है क्योंकि एक्सराइज इन्सान को करना होता है किसी ना किसी तरीके से आपको अपने शरीर को फिट रखना है और ये अम हम लोग ये पाली हिल के पाली हिल जो है पाड़ी पे बसा हुआ है जोगस पार्क से करीबन पास में ही है और ये हम लोग रणबीर कपूर के घर पर जा रहे हैं रणबीर कपूर का घर यहीं पास ही में है बस कुछ एक मिनिट का रास्ता और शेश है इंतिजार की घड़ियां खत्म हो जाएंगी और ये अब हम दोस्तों पहुंच चुके हैं रणबीर कपूर सहाब के घर पर रणबीर कपूर जो है ये वास्तू बिल्डिंग पाली हिल पर है इसी में निवास करते हैं ये वास्तू बिल्डिंग आप ये पीछे आप देख सकते हैं ये यहीं पर अपने फिलाल इनोंने ये अकेले यहां पर रहना है उनके पिताश्री तृश्री कपूर भी यहीं पा और यहीं पर दोस्तो दिलिप कुमार सहाब का भी घर है दिलिप कुमार सहाब का घर भी जस्ट इनके ये देख सकते हैं आप जैसे ही राइट मारते हैं ये दिलिप कुमार सहाब का सोलिटेर बिल्डिंग में ये जो है घर है इसी में साहराबानों के साथ में रहते हैं और उसके जस्ट आगे ही ये बाबा का घर है संजेदत सहाब का ये पूरी बिल्डिंग संजेदत सहाब की है और ये आप देख सकते हैं ये बिल्डिंग का नाम जो है दोस्तो imperial height के नाम से ये building जानी जाती है जस्ट बिल्कुल दिलिप कुमार सहाब की building से जस्ट आगे की ही building में ये दज़ सहाब रहते हैं संजेदत ये इनकी गाड़ी को आप देख सकते हैं BMW गाड़ी खड़ी हुई है और ये उस से पहले ही ये solitaire ये जो king है industry के आज तक भी इश्वर ने उन्हें अच्छा रखा है ये साहरा बानो के साथ में यहां पर रहते हैं दोस्तों तो दोस्तों यहां पाली हिल पर बहुत बड़े बड़े कलाकार रहते हैं और जो में दिलिप कुमार साहब का जो बंगलो था अभी उसको किसी बिल्डर ने ले लिया है ये बोर्ड हम आप लोगों को दिखा रहे हैं उसको तोड़ कर अभी बहुत बड़ी उची इमारत बनाई जा रही है ये उसी की पृतिकरिया चल रही है और जो अभी दिलिप कुमार साहब रहे हैं वो साहरवानुजी के बंगले में रह रहे हैं यहां पर बहुत बड़ी बिल्डिंग खड़ी होने वाली है आते समय में इसलिए हमने ये बोर्ड आप लोगों को यहां पर दिखाया तो दोस्तो ये वास्तू बिल्डिंग से हम लोग वापिस से पास हो करके यहां से चा रहे हैं तो ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा अगर आग लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो आगे के वीडियो आपको अच्छे अच्छे वीडियो हम आप लोगों को दिखाते रहेंगे क्योंकि हम खुद शुटिंग लाइन में ही काम करते हैं तो दोस्तो अपना ख्याल रखें गुडबाई नमस्ते सलाम सस्रेकाल नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी और इश्वर के करीब रहेंगे जितना भी आप इश्वर के करीब रहेंगे अच्छा रहेगा और यह सेंट एंड्रूज कॉलेज लेफ्ट में हम दि